hello Bachcho, आज के video में हम देखेंगे ये एक रेनबो की किताब है, कक्षा आठ उच्च प्राथमिक विद्यालय से है और उसका लेसन नंबर है आपका सेवन। पाठ का नाम है वीर अब्दुल हमीद। ये 1965 में जब पाकिस्तान से अपने देश भारत का युद्ध हुआ था तो उस समय पाकिस्तानी सेना के उन्होंने छक्के छुड़ाए थे। उनकी कहानी यानी वीर अब्दुल हमीद की कहानी इस पाठ में दी हुई है इंग्लिश में। तो इस कहानी का आप हिंदी ट्रांसलेशन में सुनेंगे और पढ़ेंगे, पाठ के लिए याद करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ video में लास्ट तक कि क्या हुआ था जब ये उस लड़ाई में लड़ाई इन्होंने लड़ी थी और इन्हें कौन सा पुरस्कार दिया गया था। तो पाठ में सब जानकारी मिलेगी। तो करते हैं प्रारंभ आज का पाठ। This is a this is the story of a brave soldier's name Abdul Hamid. This means होता है ये मीन्स है the story means कहानी, ऑफ मीन्स की, ए मीन्स एक, ब्रेव मीन्स महान, सोल्जर्स मीन्स सिपाही की, नेम्ड मीन्स नाम था अब्दुल हमीद। ये अब्दुल हमीद नाम का जो सिपाही थे उनकी कहानी इसमें दी हुई है, ये स्टोरी उनकी है। ही मीन्स वह, बाज मीन्स थे, ए मीन्स एक company quarter master. Company quarter का मास्टर का अर्थ होता है कंपनी जो थल सेना होती है उसमें एक कंपनी बना दी जाती है तो उसका एक क्वार्टर मास्टर कहलाता है, हवलदार कहलाता है उसका। तो ये उस कंपनी के मालिक थे, तो उसका इनका जो पद था वो हवलदार थे। इन द इंडियन आर्मी, भारतीय सेना में एक थल सेना की टुकड़ी होती है, उसका नाम मतलब जो भी नाम होता है इसका, तो उस एक कंपनी के ये कौन थे, मास्टर थे, हवलदार। ही मीन्स वह, बाज मीन्स थे, वेरी मीन्स ए मीन्स है, वेरी मीन्स बहुत, ब्रेव मीन्स महान, सोल्जर मीन्स योद्धा या सिपाही, वो बहुत मतलब बहादुर, ब्रेव मीन्स बहादुर, सोल्जर मीन्स सिपाही, वो बहुत बहादुर सिपाही थे। ही मीन्स वह, फोर्ट मीन्स लड़े, इन द उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी फाइव में, वार मीन्स युद्ध, बिटवीन मीन्स बीच में, इंडिया एंड पाकिस्तान। जब 1965 में इंडिया और पाकिस्तान यानी भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था तब वो उसमें युद्ध में शामिल थे, युद्ध में युद्ध में लड़ाई लड़ी थी। Abdul Hamid was born, Abdul Hamid was means थे, बॉर्न मीन्स पैदा हुए थे, इन मीन्स में कहाँ पैदा हुए थे, धामपुर, धामपुर विलेज मीन्स गांव ऑफ गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट गाजीपुर था इन उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में बच्चों एक डिस्ट्रिक्ट पड़ता है गाजीपुर, उसमें ये धामपुर नाम का गांव था, उसमें ये इनका जन्म हुआ था। और जन्म कब हुआ था, फर्स्ट जुलाई 1933 के लिए। इनका जन्म 1933 में, फर्स्ट जुलाई 1933 में एक मुस्लिम फैमिली, एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। और टू सकीना बेगम, मतलब सकीना बेगम इनकी मम्मी का नाम था, एंड मोहम्मद उस्मान उनके पापा का नाम था। यानी मोहम्मद उस्मान और सकीना बेगम के घर पे हुआ था सन उन्नीस सौ फर्स्ट जुलाई उन्नीस सौ तैंतीस को।
आगे पढ़ते हैं। Would you like to know how he become the hero of the उन्नीस सौ पैंसठ nineteen sixty five war between India and Pakistan. Would you like तुम कैसे जान पसंद करोगे या would you like to know तुम जानना चाहोगे कि how means कैसे ही मीन्स बाय बिकम मीन्स हो गए the hero means hero of the उन्नीस सौ पैंसठ वार मीन्स युद्ध के बिटवीन भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, उसमें वो कैसे हीरो बन गए और कैसे महान बन गए, क्या आप जानना चाहोगे। आगे पढ़ते हैं। It means ये बाद मीन्स था the early means early morning means होता है बच्चों जल्दी सुबह ऑफ टेंथ सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ। ये दस सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ की बात है, जब बहुत जल्दी सुबह की बात है। India means India बाद मीन्स थी और फाइटिंग मिस लड़ रही थी अगेंस्ट मिस अपोजिट में ए, पाकिस्तान से। मतलब जब भारत उस समय क्या था कि भारत पाकिस्तान से लड़ाई लड़ रहा था। A Pakistani regiments of Patton tanks was marching on the Bhikhiwind Bhikhiwind और अमृतसर रोड इन द, ये नाम है आपका खेमकरन सेक्टर ऑफ इंडिया। इसका अर्थ ये है कि एक पाकिस्तानी रेजिमेंट जो पाकिस्तान की सेना की टुकड़ी थी, रेजिमेंट टुकड़ी और पैटन टैंक, और उनके साथ में क्या था, पैटन टैंक की टुकड़ी थी, पैटन टैंक भी था उनके पास। बाद में थी मार्चिंग मीन्स बढ़ के आ रहा था या आ रहा था ऑन the Bhikhiwind, ये एक स्थान का नाम है भीखीविंड अमृतसर रोड पर, अमृतसर रोड पे जो है वो आ रहा था या आ रहे थे वो लोग। और कहाँ, in the Khemkaran sector of India, जो भारत का एक खेमकरन नाम का सेक्टर है उस सेक्टर में वो उनकी जो टुकड़ी थी वो आ रही थी। It means ये हैज it had reached, मतलब it means ये हैड रीच्ड मीन्स पहुंच गई। ए मीन्स एक विलेज मीन्स गांव में, नेम्ड मीन्स नाम था चीमा। तो बच्चों जो चीमा नाम का गांव था वो वहां तक पहुंच गई। This means ये विलेज मीन्स गांव बाज मीन्स था on the Indo Pak. Indo Pak का मतलब है इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर, बॉर्डर ये लिखा है, तो जहां इंडिया और पाकिस्तान की सीमा है वहीं पर वो गांव बसता है। इन द सेक्टर में, सेक्टर में, इस सेक्टर में the battle had been going on the since September six year. अब ये कह रहे हैं कि the battle means लड़ाई हैड बीन गोइंग हो रही थी, मतलब वहाँ लड़ाई हो रही थी, कब से हो रही थी, ऑन गोइंग ऑन सितंबर सिक्स, छः सितंबर से वहाँ लड़ाई हो रही थी। हियर यहाँ अब आता है हवलदार अब्दुल हमीद, हवलदार अब्दुल हमीद एंड मीन्स और the other means दूसरे, दूसरे सोल्जर्स मीन्स पुलिस वाले, सिपाही, हवलदार हमीद और दूसरे जो सैनिक थे वो इनकी जो कंपनी का नाम था वो है four Grenadiers company, four Grenadiers company उनके नाम था इनकी कंपनी का। बर्मीज थे वेटिंग मीन्स प्रतीक्षा कर रहे थे to face the Pakistan army, Pakistan army को आने का, जब सामने अपने पाकिस्तानी आर्मी जो आ रही थी उसका आने का इंतजार कर रहे थे। ब्रेव मीन्स योद्धा Abdulhmeed, Abdulhmeed बाजमीस थे सिटिंग मीन्स बैठे हुए इन ए जीप, जो अब्दुल हमीद थे वो अपनी एक जीप में बैठे हुए थे। He had a special gun, he means उनके पास, ही हैड उनके उन्हें रखी थी, ए मीन्स एक special means special gun means बंदूक, उनके पास एक अच्छी स्पेशल बंदूक थी। The Patton को tanks of the Pakistani army, Patton coat और पाकिस्तानी आर्मी बर्मीज थे not very far from him, उनसे दूर नहीं थे। जो पैटन टैंक थे और जो आर्मी के लोग थे पाकिस्तान के वो उनसे ज़्यादा दूर नहीं थे। ही मीन्स वह could means सकते थे, हिट मीन्स हमला कर सकते थे, H I T hit means हमला करना। द टैंक मीन्स टैंक्स पर विद his guns, अपने बंदूक के साथ, अपने बंदूक से वो क्या कर सकते थे, हमला कर सकते थे। If means यदि, ही वांटेड टू, यदि वो चाहते तो वो हमला कर सकते थे। ही मीन्स वह, बाज मीन्स थे, ए मीन्स ए, गुड मीन्स अच्छे, शॉट मीन्स निशानबाज, बट मीन्स लेकिन, ही मीन्स वह, did not means नहीं, वांट मीन्स चाहते थे, टू वेस्ट मीन्स बर्बाद करना, his means अपना, शॉट्स मीन्स निशाना। वो अपना बहुत अच्छे निशानबाज थे लेकिन वो अपना निशाना बर्बाद करना नहीं चाहते थे। ही मीन्स वह, वांट्स मीन्स चाहते थे, वांट्स मीन्स चाहते थे, टू हिट मीन्स हमला करना, द टैंक मीन्स टैंक पर with each of his shots, मतलब इसका ईच ऑफ his shot means प्रत्येक निशाना। वो ये चाहते थे कि जब वो टैंक पे हमला करें तो उनका प्रत्येक निशाना उस टैंक पे जाके लगे। The Pakistani tanks were very powerful and dangerous, जो पाकिस्तानी टैंक थी तो बर्मीज थी, वेरी मीन्स बहुत, पावरफुल मीन्स शक्तिशाली, एंड मीन्स और डेंजरस मीन्स खतरनाक। जो पाकिस्तानी टैंक थी वो बहुत शक्तिशाली और खतरनाक थी। दे मीन्स वे बर्मीज थे, अप्रोचिंग नियरर एंड नियरर, मतलब दे मीन्स वे बर्मीज थे, अप्रोचिंग मीन्स आ रहे थे पास और पास, वो पास आते जा रहे थे। दे मीन्स वे बर्मीज थे, फायरिंग मीन्स आग या गोली, कॉन्टिन्यूली मीन्स उगल रहे थे, वो लगातार अपनी गोलियां की बौछार या गोलियां चला रहे थे। ब्रेव मीन्स महान Abdulhmeed, जो ब्रेव मीन्स योद्धा थे, Abdulhmeed means Abdulhmeed marched forward, मतलब मार्चेड फॉरवर्ड मीन्स आगे बढ़े। जो Abdulhmeed थे वो भी आगे बढ़े। ही मीन्स उन्होंने सामने देखा एक पाकिस्तानी टैंक, एक पाकिस्तानी टैंक उन्होंने देखा और फिर क्या हुआ, ही मीन्स उन्होंने टर्न his, turn means घुमाई, his means अपनी, गन मीन्स बंदूक, एंड मीन्स और, फायर्ड मीन्स गोली मार दी, ए शॉट निशाना, मतलब उन्होंने एक गोली उसके ऊपर मार दी। The tank means tank caught means caught fire means जल गया या आग लग गई, and went up in the flames, और आग की लपटें उसमें निकलने लगी, ध्वस्त हो गया टैंक। क्या हुआ, ध्वस्त हो गया और वो उसमें आग की लपटें निकलने लगी। ऑल द सोल्जर्स मीन्स सभी जो सैनिक थे उनके साथ के, ऑफ Abdulhmeed कंपनी, Abdulhmeed के कंपनी के जो सैनिक थे बर्मीज थे, वेरी हैप्पी, बहुत खुश हुए, तो बहुत खुश हुए। सडनली मीन्स अचानक, ही मीन्स उन्होंने सामने देखा अनदर टैंक, उन्होंने एक दूसरा टैंक देखा। ही मीन्स उन्होंने फायर्ड, फायर्ड मीन्स गोली चलाई, ए शॉट अगेन, दोबारा गोली चलाई, निशाना लगाया, and it also bursted into the flames, और जब उन्होंने गोली चलाई, गोली मारी तो दो वो भी टैंक आग के हवाले हो गई और ध्वस्त हो गई। Four more tanks were seen, four means चार, मोर मीन्स अधिक, चार से अधिक टैंक वर मीन्स थी सीन में दिखाई पड़ी। The Pakistani wanted to attack, जो पाकिस्तानी की सेना थी, सैनिक थे, वांटेड में चाहते थे टू अटैक मीन्स हमला करना Abdulhmeed, Abdulhmeed की कंपनी पे। जो पाकिस्तानी की सेना जो लोग थे वो Abdulhmeed की कंपनी पे हमला करने चाहते थे, एंड मीन्स और किल हम उसे उन्हें मारना चाहते थे। ही मीन्स वह बाजमीज थे, their biggest enemy, वह उनके बहुत बड़े दुश्मन थे। They means way turn the guns of their tanks towards him, they means उन्होंने टर्न मीन्स घुमाई, the guns means बंदूकें, ऑफ their means अपनी, टैंक्स मीन्स टैंकी, टुवार्ड्स हिम उनकी तरफ। उन्होंने क्या किया, पाकिस्तानी सैनिकों ने अपनी जो टैंकी बंदूकें थी वो सब उनकी तरफ घुमा दी। बिफोर मीन्स पहले, they could fire, वे गोली चला पाते। कौन गोली चला पाते? Abdulhmeed गोली चलाने से पहले चला पाते, तब तक क्या किया पाकिस्तानी सैनिकों ने अपनी जो टैंकी गोली थी वो उनकी तरफ घुमा दी। आगे पढ़ते हैं, Abdulhmeed hit enemy shore there me there it went, वहाँ हो गया, it had cut fire, आग लग गई उसमें जो टैंक में थी आग लग गई। और फ्लेम्स मीन्स आग की लपटें, वर मीन्स थी, राइजिंग मीन्स उठने लगी, हाई मीन्स ऊंचाई के लिए, हाई अप ऊंचाई में, इनटू द स्काई आकाश की तरफ को। जो उसमें आग लगने के बाद क्या हुआ टैंक में, जो लपटें थी आग की वो आकाश में उड़ने लगी, आकाश की तरफ उठने लगी। बट मीन्स लेकिन, एल्स मीन्स तभी, फिर क्या हुआ इसके बाद दूसरे पेज पे हम पढ़ेंगे, ये देखेंगे दूसरा पेज खोल के। Once one shell, one means एक, सेल मीन्स बारूद का गोला, ऑफ द एनिमी दुश्मनों की तरफ से, हिट मीन्स हमला कर दिए गए जीप, उनकी जीप पे, किन्हीं जीप पे, Abdulhmeed की जीप पे उन्होंने, जो पाकिस्तान की सेना थी, जो दुश्मन थे, उन्होंने एक बारूद का गोला जीप पर मार दिया फेंक के। The brave means योद्धा हीरो फेल डाउन, जो इस क्या हुआ कि Abdulhmeed को चोटें लगी, घायल हो गए, वो नीचे गिर पड़े, गिर पड़े। फिर क्या हुआ इसके बाद, he was deeply wounded, he means by was means थे, डीपली मीन्स बी डीपली बाउंडेड, बहुत अधिक घायल हो गए, वो बहुत अधिक घायल हो गए। येट तब भी he did not lose heart, yet means तब भी ही did not mean नहीं, उन्होंने नहीं, लॉस मीन्स खोया, हिट मीन्स अपनी हिम्मत, उन्होंने अपनी हिम्मत के लिए नहीं खोया। ही मीन्स उन्होंने ऑर्डर मीन्स आदेश दिया, his soldiers अपने सैनिकों के लिए, उन्होंने अपने सैनिकों के लिए आदेश दिया, मूव फॉरवर्ड आगे बढ़ो, एंड फाइट और लड़ाई लड़ो, आगे बढ़ो और लड़ाई लड़ो। दे मीन्स उन्होंने, ओबेड मीन्स आज्ञा मानी, his order उनकी आज्ञा की, जो उन्होंने ऑर्डर आदेश दिया था तो वो सैनिक थे, उन्होंने उसकी आज्ञा मानी, उस आदेश का पालन किया। एंड मीन्स और फॉट ब्रेवली और महानता के साथ लड़े, लड़ाई उन्होंने लड़ी। फिर क्या हुआ, सम मीन्स कुछ, मोर मीन्स टैंक्स और टैंक ऑफ द एनिमी दुश्मन के, वर मीन्स थे, डिस्ट्रॉयड मीन्स नष्ट कर दिए गए। और इसके बाद लड़ाई जब प्रारंभ हुई तो कुछ टैंक और भी नष्ट कर दिए गए, कर दिए गए। द पाकिस्तानी सोल्जर्स, पाकिस्तानी सिपाही बर्मिस थे, अफ्रेड मीन्स डर गए, एंड मीन्स और फ्लेड मीन्स भाग खड़े हुए। क्या हुआ, पाकिस्तानी सैनिक डर गए और भाग खड़े हुए। This means ये ब्रेव, ब्रेव मीन्स महान, सोल्जर्स मीन्स सिपाही, ऑफ द इंडियन आर्मी भारतीय सेना में डाइड मीन्स शहीद हो गए फॉर his country अपने देश के लिए। और वह सिपाही जो थे Abdulhmeed, वो अपने देश के लिए शहीद हो गए। ही मीन्स वह, बाज मीन्स थे, ही मीन्स वह, बाज मीन्स थे, अवार्डेड मीन्स सम्मानित किए गए। द परमवीर चक्र पोथ मोस्टली मीन्स होता है मरणोपरांत, यानी मृत्यु के बाद उन्हें जो परमवीर चक्र था उससे उन्हें सम्मानित किया गया। ही मीन्स वह will always हमेशा, will means हमेशा रहेंगे, बी रिवार्ड सम्मानित किए जाएंगे, एंड मीन्स और रिमेम्बर्ड मीन्स याद किए जाएंगे, बाय द पीपल मीन्स लोगों के द्वारा, ऑफ our country अपने देश के लोगों के द्वारा, एज द ब्रेवेस्ट महान हीरो ऑफ 1965 बारहवीं युद्ध में अगेंस्ट पाकिस्तान, इसका अर्थ यह है बच्चों कि जब 1965 का युद्ध हुआ था, भारत भारत ने जब लड़ा था पाकिस्तान के खिलाफ, तो उस युद्ध में जो हमारे Abdulhmeed जो सैनिक थे वो शहीद हुए थे, तो उनके लिए हमेशा सम्मानित किया जाएगा और उनके लिए हमारे देश के जो लोग हैं उनके द्वारा याद किया जाएगा। आगे बहुत अच्छी बात है, ये वाली पढ़ेंगे लास्ट में। His means उनके, विलेज मीन्स गांव का, हैज बीन नेम्ड नाम हमीद धाम आफ्टर his name, मतलब उनके नाम के द्वारा ही, उनके नाम से उनके गांव का नाम जो धर्मपुर का नाम था, धर्मपुर नाम था, उसका गांव का नाम क्या रख गया, हमीद धाम, हमीद धाम रख दिया गया।